Hello everyone, आज का हमारा टॉपिक है shear force और bending moment diagram एक Uniformly Varying load के केस में। जब लोड जो है वेरी कर रहा है यूनिफॉर्मली, तो हम लोग जो है shear force और bending moment diagram कैसे निकालेंगे। अब इस वीडियो को क्लिक आप कर ही चुके हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए तो आपको पूरे के पूरे समझ में आ जाएगा। आधे में वीडियो छोड़ के मत जाएगा तो समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो हम लोग उसको स्टार्ट करते हैं। तो UVL के केस लेते हैं। तो हम लोग इसमें केस लिया है, पहले क्या केस लिया है, एक cantilever बीम है जिसमें UVL का लोडिंग कैरी हो रहा है। तो हम लोगों को क्या बनाना है, shear force और bending moment diagram. हमने पहले भी आपको बताया है कि shear force और bending moment diagram बनाने के पहले हम लोग क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं, चीज़ों को एनालाइज करते हैं कि भाई पैराबोलिक आएगा, क्यूबिक पैराबोला आएगा, या फिर shear force diagram हमारा लीनियर बनेगा या फिर रेक्टेंगुलर बनेगा, क्या बनेगा वो हम लोग को shear force diagram और bending moment diagram किस तरह से बनेंगे हम लोग उसको एनालाइज करेंगे। एनालाइज करेंगे तो एनालाइज करने के लिए क्या क्या चाहिए, हम लोग एनालाइज कैसे करेंगे। एक हम लोगों का आ, कोई एलिमेंट्री सेक्शन लेते हैं। कोई एलिमेंट्री सेक्शन जैसे कि हम लोगों ने ये UVL का लोडिंग है, कोई UVL का लोडिंग है, हम लोगों ने एक सर्टेन डिस्टेंस लिया, एक एलिमेंट्री सेक्शन लिया। क्या सेक्शन लिया, एक एलिमेंट्री सेक्शन लिया। एलिमेंट्री सेक्शन लेने के बाद हम लोग उसके बिहेवियर को चेक करेंगे, उसके बिहेवियर को चेक करेंगे कि लोडिंग के अनुसार हम लोग का जो shear force diagram बनेगा वो किस तरह से बनेगा, वही हम लोग यहाँ पे देखेंगे। एक एलिमेंट्री सेक्शन लेंगे, सर्टेन डिस्टेंस एक्स ले सकते हैं, ठीक है। अब ये क्या है, Uniformly Varying load है। क्या है, Uniformly Varying load है। तो Uniformly Varying load होगा तो इसको हम लोग एक triangular loading भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, triangular loading भी कह सकते हैं। तो triangular loading में हम लोग क्या है, एक एलिमेंट्री सेक्शन लेंगे तो ये जो डब्ल्यू है ये डब्ल्यू डैश हो जाएगा, लेकिन हम लोग को डब्ल्यू डैश तो पता नहीं है, लेकिन हम लोग कैसे निकाल सकते हैं इसको, सिमिलर ट्रायंगल प्रॉपर्टी से निकाल सकते हैं। क्या हो जाएगा, W by L is equals to W dash by X होगा, इसमें से डब्ल्यू डैश निकल जाएगा डब्ल्यू एक्स बाई एल, ठीक है। मतलब हम लोग जो है कह सकते हैं कि डब्ल्यू डैश जो है वो डब्ल्यू एक्स बाई एल है, ठीक है। अब हम लोग इतना इसको मिटा देते हैं, ठीक है। अब ये जो पार्ट है, ये जो डब्ल्यू डैश है, इसको जो है हम लोग क्या लिख सकते हैं, डब्ल्यू एक्स बाई एल लिख सकते हैं, ठीक है। अब हमने आपको यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड पढ़ाया था। Uniformly distributed load rectangular loading होता है। तो रेक्टेंगुलर लोडिंग जब भी होता है इसका मतलब क्या है कि हम लोगों का जो एरिया होगा वो टोटल लोड होगा। हम लोगों का जो टोटल एरिया है वही टोटल लोड है। इस केस में क्या है, ट्रायंगल है। तो इस केस में भी क्या होगा, ट्रायंगुलर है तो ट्रायंगुलर का टोटल लोड हम लोग का जो एरिया हो जाएगा, टोटल एरिया जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, टोटल लोड हो जाएगा हम लोग का। तो हम लोग निकाल लेते हैं, ठीक है। Shear force at any distance x क्या हो जाएगा, shear force at any distance x, Shear force at any x distance क्या हो जाएगा, ठीक है, एनालाइज करते हैं। ठीक है, इसका टोटल लोड होगा, जितना भी टोटल लोड लग रहा है टोटल लोड होगा। टोटल लोड क्या होगा, उसको टोटल एरिया होगा। रेक्टेंगुलर लोडिंग में हमने पढ़ा है, क्या पढ़ा है, जो उसका टोटल एरिया होगा वही टोटल लोड होगा। तो क्या, क्या है, ट्रायंगल है, ट्रायंगल, ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, half into base into height, base into height, height क्या है डब्ल्यू एक्स बाई एल, क्या है डब्ल्यू एक्स बाई एल। ठीक है, यही इसका टोटल लोड ही आपका टोटल क्या है, shear force हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा। अब इसको कीजिए कितना आ जाएगा, W x square by two L, shear force at any distance x. ठीक है, ये वैल्यू आया shear force का। ठीक है, अब हमें एक बात बताइए, ये क्या है, shear force एक्स स्क्वायर है, एक्स की पावर टू है, ये हमें ये दर्शाता है, हमको ये बता रहा है कि सर ये जो हम लोग का जो shear force diagram बनेगा ये बनेगा पैराबोलिक। क्या बनेगा, पैराबोलिक। टू डिग्री कर्व बनेगा, टू डिग्री कर्व बनेगा, क्या बनेगा, पैराबोलिक। हम लोगों को जो है यहाँ से क्लियर हो गया कि हम लोग का जो shear force diagram बनेगा वो क्या बनेगा, पैराबोलिक। किसके केस में, Uniformly Varying load के केस में हम लोग का shear force diagram कैसा बनेगा, पैराबोलिक बनेगा। अब आते हैं bending moment. Bending moment diagram बनाने के लिए bending moment को एनालाइज करेंगे। तो देखिए bending moment at any distance x, कोई एक्स डिस्टेंस पे bending moment का जो वैल्यू है हम लोग कैसे निकालेंगे। ठीक है, तो bending moment क्या होता है, force into perpendicular distance, force into perpendicular distance. तो फोर्स क्या है, जो ऊपर से टोटल लोड आ रहा है वही तो आपका फोर्स हो जाएगा ना यहाँ पे। तो इस केस में फोर्स क्या होगा, फोर्स क्या होगा, फोर्स जो है टोटल लोड हो जाएगा। तो क्या होगा इसका total load, half into base into height W x by L. ठीक है, half into base into height. ठीक है, ये क्या है, टोटल लोड है, फोर्स है, और फोर्स इंटू क्या बोला, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस अगर हम लोग ट्रायंगल को लेते हैं, अगर ये बेस है तो बेस से हम लोग का एच बाई थ्री होता है, मतलब एक्स बाई थ्री हो जाएगा, मतलब one by three of x क्या हो जाएगा उसका सेंटर। ठीक है, triangular loading है, triangular loading अगर हम लोग बेस लेते हैं, इसको बेस लेते हैं तो बेस से क्या होता है, one by three of h होता है, तो ये क्या है, one by three of x हो जाएगा। ठीक है, अब इसका वैल्यूज निकालिए, क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा आपका W x cube by six L. ठीक है, bending moment at एक्स, ठीक है, एट एनी डिस्टेंस एक्स।
अच्छा, ये केस है किसका, कैंटिलीवर का। किसका केस है ये, कैंटिलीवर बीम का केस है। तो कैंटिलीवर बीम का केस है और हमें ये बत, हमें ये बता रहा है कि सर x की पावर क्यूब है, मतलब थ्री है, मतलब थ्री डिग्री कर्व है। इसका मतलब ये है कि सर हम लोग का जो Bending moment diagram बनेगा वो बनेगा क्यूबिक पैराबोला। ठीक है, क्या बनेगा, क्यूबिक पैराबोला। इतना हम लोगों को क्लियर हो गया कि हम लोग का जो shear force diagram बनेगा वो क्या बनेगा, पैराबोलिक, और जो हम लोग का Bending moment diagram बनेगा वो बनेगा क्यूबिक पैराबोला, थ्री डिग्री कर्व बनेगा। अब हम लोग जो है x equal to A B, जितना a में क्या है जीरो है, b में क्या है l है, उन सबको एनालाइज करते हैं। ठीक है, किसी भी सर्टेन x को भी पुट कर दीजिए। ठीक है, अब आते हैं shear force में। Shear force यहाँ पे ले लेते हैं Bending moment, Bending moment. अच्छा, shear force एट x का ये वाला तो वैल्यू है, ठीक है। अब at shear force at A at B, bending moment at A at B, ठीक है। एट ए में x इक्वल टू क्या है, shear force ले रहे हैं यहाँ पे। एट ए में x इक्वल टू क्या है, L है, और एट बी में x इक्वल टू क्या है, जीरो है। Shear force को देखिए x इक्वल टू जीरो और ए में क्या है, x इक्वल टू एल, ये जीरो है। ठीक है, अब at A bending moment at A, at A में क्या हो जाएगा आपका, x इक्वल टू एल हो जाएगा। एट बी में क्या होगा, x इक्वल टू जीरो हो जाएगा। ठीक है, x का वैल्यू क्या होगा बी पे, बी पॉइंट पे x का वैल्यू क्या होगा, तो जीरो होगा। एट ए पे x का वैल्यू क्या होगा, तो L होगा। डायग्राम में देखिए हमने उसी तरह से बनाया है आपको। ठीक है, इसके बाद अब ये जो x इक्वल टू एल है इसको shear force में पुट करके बताइए कितना आ जाएगा। x इक्वल टू एल है तो हम लोग का कितना आ जाएगा, डब्ल्यू एल बाई टू। ठीक है, अब ये जो एट बी, अब वहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। Shear force at B zero हो जाएगा। इस जीरो, इस x इक्वल टू जीरो को shear force at any distance x में पुट कीजिए तो जो वैल्यू आएगा वही होगा। अब bending moment at A, at A at B, x equal to L, इसको Bending moment वाले इक्वेशन में पुट कर दीजिए, क्या हो जाएगा आपका, W L square by six. ठीक है, अच्छा इसके बाद हम लोगों ने क्या निक-, क्या निकालना पड़ेगा, sign convention बताना पड़ेगा। Shear force और Bending moment diagram जब बनाते हैं हम लोगों का सारा का सारा वैल्यूज निकल गया। वैल्यूज निकलने के बाद, वैल्यूज निकलने के बाद हम लोग क्या करते हैं, sign convention. Sign convention कहता है कि सर Shear force जब भी डायग्राम, shear force diagram बनाना हो तो हम लोग क्या कंसिडर करेंगे, clockwise positive, anti clockwise negative. क्या करेंगे, clockwise positive, anti clockwise negative. उसी तरह से हम लोग जब भी Bending moment diagram बनाएंगे, जब Bending moment diagram बनाएंगे तो हम लोग क्या करेंगे, sagging positive, hogging negative. Sagging हम पहले बताए थे, ऊपर से कोई भी टर्म लोड आ रहा है, अगर लोड आ रहा है कोई भी तो क्या होगा, सैग होगा। लेकिन ये क्या है, कैंटिलीवर बीम है, कैंटिलीवर बीम है, यहाँ पे लोड पड़ रहा है, पूरे में UVL का लोडिंग है, UVL का लोडिंग है तो कुछ इसी तरह से वो बेंड होने की कोशिश करेगा, तो वहाँ पे क्या कंडीशन होगा देखते हैं। ठीक है, अब sign convention देखते हैं, कहाँ पे पॉजिटिव कहाँ पे नेगेटिव। अब Shear Force, ठीक है, Shear Force में आते हैं। Shear Force diagram बनाएंगे, sign convention क्या कहता है, क्लॉकवाइज पॉजिटिव। हमने इसको एक बेस माना, इसको एक बेस माना, ऊपर से कोई लोड आ रहा है, ठीक है, ये किस तरह बिहेव कर रहा है, क्लॉकवाइज। क्या हो रहा है ये, क्लॉकवाइज। तो क्लॉकवाइज होगा तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। देखिए फिक्स कर दिया इधर से, ऊपर से लोड आ रहा है, ये किस तरह से रोटेशन हो रहा है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, तो ये क्लॉकवाइज है, ठीक है। उसी तरह Bending moment, तो Bending moment जब भी आते हैं क्या देखेंगे हम लोग, सैगिंग पॉजिटिव, हॉगिंग नेगेटिव, ठीक है। क्या देखेंगे, सैगिंग पॉजिटिव, हॉगिंग नेगेटिव। ये cantilever beam, ऊपर से कोई लोडिंग कंडीशंस आ रहे हैं, देखिए किस तरह से बिहेव कर रहा है, ये हॉगिंग हो रहा है, हॉगिंग हो रहा है। अगर हॉगिंग हो रहा है तो क्या लेंगे, नेगेटिव लेंगे। क्या लेंगे, नेगेटिव। हॉगिंग होगा नेगेटिव, सैगिंग होगा पॉजिटिव। अब बनाते हैं हम लोग Shear Force और Bending moment diagram, ठीक है। अच्छा, अब क्या होगा, हम्म आते हैं Shear Force diagram में। Shear Force diagram बनाने के लिए क्या होगा, at x equal to L plus W L by two, plus W L by two, क्या होगा, at x equal to L, at x equal to L, x equal to L क्या होगा, plus W L by two, ठीक है, plus W L by two. उसके बाद हम लोगों ने क्या जाना कि Shear Force diagram क्या बनेगा, पैराबोलिक, ठीक है। उसके बाद क्या, at B x equal to zero है, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे क्या है, डब्ल्यू एल बाई टू है, क्या है, डब्ल्यू एल बाई टू है। इसके बाद जैसे हम लोग ये चीज़ बना लेते हैं, उसके बाद हमें ये कंफ्यूजन क्रिएट होता है कि या तो क्या बनेगा, पैराबोलिक बनेगा, या तो ये वाला कर्व होगा, ठीक है, या फिर ये वाला कर्व होगा। इन दोनों में से तो एक ही होगा ना, जो भी होगा इन दोनों में से एक ही होगा, या तो ऊपर वाला कर्व होगा या नीचे वाला कर्व होगा। इसके लिए हमने आपको पहले भी बताया था, अभी भी बता देते हैं। क्या हो, अगर जब भी कंफ्यूजन हो जाए कि सर ऊपर वाला कर्व होगा या नीचे वाला कर्व होगा, हम लोग क्या बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, Shear Force diagram. तो Shear Force diagram ये कहता है कि sir ds upon dx is equals to load intensity, ठीक है, क्या कहता है, लोड इंटेंसिटी, ठीक है। अच्छा, at x equal to zero पे जब x zero है तो कुछ लोड है क्या वहां पे, क्या लोडिंग कंडीशन है? तो नहीं सर, लोड भी जीरो है वहां पे। तो जब भी x इक्वल टू जीरो में देखिए वहां पे लोड जीरो है, मतलब वो x axis के अलोंग होते हुए जाएगा। जैसे कि ये वाला जो है x axis के अलोंग जीरो होते हुए जा रहा है, नीचे वाला कर्व को देखिए x axis के अलोंग नीचे होते हुए जा रहा है, मतलब यहाँ से ये वाला कर्व रहेगा। और ऊपर में ds upon d x हम लोग का जो ये क्या बोलते हैं, at x equal to L में हम लोग का लोड कहीं आ रहा है क्या? हाँ, तो लोडिंग कंडीशन है, मतलब x axis के अलोंग जीरो होते हुए नहीं जाएगा, मतलब ये वाला कर्व नीचे से नहीं होगा, ऊपर से नहीं होगा, और ये वाला नहीं होगा, मतलब क्या होगा, ये वाला कर्व होगा, ठीक है। ये क्या है, टू डिग्री कर्व मतलब पैराबोला, पैराबोलिक, ठीक है। अब आते हैं Bending moment diagram में। तो Bending moment diagram बनाने के लिए क्या चाहिए, at, at A x equal to L कितना है, minus W L square by six, ठीक है, minus W L square by six. At B, at B x equal to zero, x equal to zero, और एक्स इक्वल टू जीरो पे Bending moment का वैल्यू जीरो, ये वाला जीरो, ठीक है। उसके बाद हमने सैगिंग हॉगिंग बता दिया, यहाँ पे क्या हो रहा है, Bending moment में हॉगिंग हो रहा है, हॉगिंग हो रहा है, हॉगिंग होगा तो क्या होगा, नेगेटिव लेंगे। उसी तरह अब जिस तरह से आते हैं कि सर आप Bending moment diagram कैसा बनेगा, तो क्यूबिक पैराबोला, ठीक है, क्यूबिक पैराबोला बनेगा। मतलब हम लोग को कर्व में डाउट आ गया कि सर ये वाला कर्व होगा या फिर ये वाला कर्व होगा, दोनों में से कोई एक कर्व होगा, या तो नीचे वाला या ऊपर वाला। तो इसमें क्या कहता है, क्या कहता है कि sir dm upon dx is equals to shear force, ठीक है। मोमेंट का में at x equal to zero में कोई कोई shear force का वैल्यू है क्या? At x equal to zero में जब भी हम लोग मोमेंट Bending moment diagram बनाएंगे, at x equal to zero में shear force का वैल्यू क्या है, जीरो, मतलब वो x axis के अलॉन्ग जीरो होते हुए आएगा। अच्छा, नीचे वाला x axis के अलॉन्ग जीरो है या ऊपर वाला, नीचे वाला या ऊपर वाला, ये वाला ऊपर वाला है कि नहीं, मतलब ऊपर वाला रहेगा यहाँ से, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे at A x equal to L में W L square by six है, ठीक है, मतलब D M upon D x उसमें at x equal to L में हम लोग का shear force का कुछ वैल्यू है, हाँ कुछ वैल्यू है, कुछ वैल्यू है, मतलब वो जो है एक्स एक्सिस के अलोंग जीरो होते हुए नहीं जाएगा, मतलब ये वाला नहीं है, वो कुछ वैल्यू है, मतलब एक्स पे जीरो नहीं होगा, मतलब ये वाला नहीं होगा। हम लोग कौन सा कर्व बनेगा, ये वाला कर्व बनेगा, ये वाला, ये वाला, मतलब जो बना है वो वाला, ठीक है। ये क्या है, थ्री डिग्री कर्व, मतलब क्या होगा, क्यूबिक पैराबोला, क्यूबिक पैराबोला, ठीक है। ये रहा आपका shear force diagram, ये रहा आपका Bending moment diagram, ठीक है। ठीक है, ये रहा हम लोग का एनालिसिस, हम लोग का shear force और bending moment diagram uniformly varying load के केस में किस तरह से बनेगा आपके सामने। आप इसको देखिए, कम से कम दो चार बार बनाइए, आपको आराम से समझ में आ जाएगा। Thank you.